मेवात जिले की छह प्रमुख मांगों को लेकर नूह के समाज सेवियों ने नूह एडीसी के मार्फत महामहिम राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपा। आपको बता दें कि यूनिवर्सिटी नूह अलवर फोरलेन सड़क स्थानीय रोजगार में पिचहत्तर प्रतिशत रिजर्वेशन मेव बिरादरी को एसटी में शामिल करने, रेल की सीटी बजने सहित आधा दर्जन मांगों को लेकर अब अभियान जोर पकड़ने लगा है। मेवात विकास सभा से जुड़े रशीद अहमद एडवोकेट इत्यादि जिले के प्रमुख लोगों ने एडीसी नूह विक्रम सिंह आईएएस के माध्यम से महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नाम सोमवार को एक ज्ञापन सौंपा। पत्रकारों से बातचीत करते हुए रशीद अहमद एडवोकेट ने बताया कि नूह जिला देश के पिछड़े जिले में शामिल है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से महज 70 किलोमीटर दूर होने के बावजूद भी इस इलाके में आज तक न तो रेल की सीटी बजी, न ही उद्योग धंधे लगे और न यूनिवर्सिटी बन पाई। उन्होंने कहा है कि इलाके के बच्चों में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, लेकिन उनके पास यूनिवर्सिटी जैसी सुविधा नहीं है, जिसकी वजह से लगातार इलाका पिछड़ता जा रहा है। ज्ञापन देने वाले इलाके के लोगों ने दो टूक कहा है, अगर सरकार इन मांगों पर जल्द ही गंभीर नहीं होती है तो हरियाणा दिवस के अवसर पर आगामी एक नवंबर से आंदोलन की शुरुआत कर दी जाएगी। आप देख रहे हैं नूह से लियाकत अली की रिपोर्ट।
हमारे मेवात की एक बेसिक ज़रूरत है एक तो यूनिवर्सिटी और एक हमारे यहाँ पर फोर लेन बनाना और मेवातियों को जो लोकल जॉब्स होती है यहाँ पर इंडस्ट्री में या कोई लोकल जॉब है उनमें पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन देना और एक मेव को हमको एसटी में शामिल करना, ये हमारी छः मांगें हैं। इन छः मांग हमारी बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही पुरानी मांग है। इनको मांग मंगवाने के लिए हमने आज एडीसी के मार्फत राष्ट्रपति को ज्ञापन दिया है। ऑल इंडिया लॉयर एसोसिएशन का मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हूँ और हमारे पुन्हाना बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ने भी और लोग लोगों के इलाके के जिम्मेवार लोग हैं, जिला पार्षद सरपंचों ने भी ज्ञापन दिया है। अगर सरकार हमारी मांगों को मान लेती है तो हम इसका बहुत वेलकम और स्वागत करेंगे, अगर नहीं मानेगी तो हम एक नवंबर से एक बहुत बड़ा आंदोलन अपनी मांगों को मनवाने के लिए मेवात में शुरू कर देंगे। हमारे यहाँ पर जो बच्चे हैं, पढ़ाई के लिखाई के लोग हैं, एक तो बहुत टैलेंट है, लेकिन हमें यहाँ पर सुविधा नहीं मिल पाती, हमें यहाँ यूनिवर्सिटियाँ नहीं मिल पाती। तो हमारी यूनिवर्सिटी की बहुत पुरानी मांग है, अगर हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी मिलती है हमें तो हमारे बच्चों को जो एजुकेशन का ग्राफ है वो बहुत बढ़ जाएगा और बगैर एजुकेशन का आदमी कोई तरक्की नहीं कर पाता और एजुकेशन की वजह से हम पिछड़ा हुआ कहा जाता है। हमारी एक जो एजुकेशन के लिए यूनिवर्सिटी की बहुत सख्त मांग है। देखते हैं कि ये जो नूह से और अलवर तक ये सड़क सिंगल रोड है, इसमें तकरीबन साल में पाँच छः सौ आदमी तकरीबन रोज़ाना दो आदमियों की मौत की खबरें आती हैं। एक बहुत ही इसको जो ख़तरनाक रोड है, जिसको हम एक खूनी रोड भी कहते हैं। तो इसके लिए सरकार से हम डिमांड करते हैं कि इसको तुरंत फोर लाइन करें। सरकार ने एन एच ए तो घोषित किया, लेकिन इसको फोर लाइन बनाए ताकि दुर्घटना रोकें, लोगों की कीमती जान बच सकें।
क्या आश्वासन मिला है?
हाँ, आश्वासन दिया कि डी सी साहब ने कि भाई आपकी मांग को हम राष्ट्रपति तक पहुंचा देंगे और आप डिपार्टमेंट से अपने आगे आगामी कार्रवाई होगी।